सद्गुरु, हम छात्र अपने घरों में परिवार से मिलने वाले भावनात्मक सुख से दूर रहते हैं। अपने करियर के लिए हम बेहतर अवसर की खोज में बाहर जाते हैं। उसमें हम विपरीत लिंग का साथ खोजते हैं। कुछ लोग रिश्तों में पड़ जाते हैं जो धीरे धीरे शारीरिक अंतरंगता में बदल जाता है। सद्गुरु, सवाल ये है कि फिर हम एक पीढ़ी के रूप में इस पर खुलेआम चर्चा क्यों नहीं कर सकते? या शादी से पहले सेक्स आज भी एक अपवित्र चीज मानी जाती है?
देखिए, ये किसी तरह का नुस्खा नहीं है। हर व्यक्ति की अपनी जरूरत होती है। अभी हमें यह समझना चाहिए, इस समाज में हम इंसानी kamukta को इस तरह संभालते आए हैं। एक लड़की के किशोर वय में आने से पहले उसे बोल दिया जाता था, तुम्हारी शादी इस लड़के से होगी। छह सात साल की उम्र में शादी नहीं होती, मगर उसे कहते तुम्हारे अंकल का बेटा, उस लड़के से तुम्हारी शादी होगी। लड़के से कहते तुम्हें उससे शादी करनी है। तो उन्होंने एक दूसरे को देखा नहीं है, एक दूसरे से मिले नहीं है, मगर उन्हें भावनाओं के स्तर पर जोड़ा जा रहा है। वे चाहते हैं कि एक दूसरे को छूने से पहले वे दोनों भावनाओं के स्तर पर अच्छे से जुड़ जाएँ। ये इस संस्कृति की तकनीक है। वे इस तरह संभालते थे। तो जब आप किशोरावस्था में आते हैं, आपका शरीर कुछ खास संभावनाओं में विकसित होता है, तब तक आपकी भावनाएँ किसी से जुड़ चुकी होती हैं। तो आप अपने शरीर को संभाल लेते हैं, आप पागल नहीं हो जाते क्योंकि आपकी भावनाएँ किसी से पहले जुड़ चुकी हैं। तो 15-16 साल का होने पर लड़की की शादी कर दी जाती है, 17-18 साल का होने तक लड़के की शादी कर दी जाती है, फिर वे खेती या कारोबार या किसी और गतिविधि को अपनाते हैं। तो युवाओं के जीवन का एक महत्वपूर्ण पहलू सुलझा दिया जाता है। एक चीज है भावना, दूसरी चीज है शारीरिक जरूरत। दोनों को कम उम्र में हल कर दिया जाता है। और उन दिनों एक दो साल में बच्चे आ जाते थे, तो वो व्यस्त हो जाते थे और जीवन चलता रहता था। ठीक है, आज हमारा जीवन बदल गया है, क्योंकि जब तक आप शिक्षा पूरी करते हैं, अधिकांश लोग कम से कम 24-25 साल की उम्र में होते हैं। पीएचडी का मतलब है 30, 35, मैं नहीं जानता कितनी। ये इस पर निर्भर करता है कि आपके प्रोफेसर कितने उदार हैं। तो मान लेते हैं कि शिक्षा का औसत समय 25 साल की उम्र है।
जब तक उन्हें रोज़गार मिलता है और वे कहीं सेटल होकर आर्थिक सुरक्षा पाते हैं, वे तीस साल के हो जाते हैं, ठीक है? इंसान के हार्मोन पंद्रह से तीस साल के बीच सबसे चरम पर काम करते हैं। आप लोगों को साधुओं की तरह जीना नहीं सिखा रहे। आप उन्हें कोई साधना नहीं सिखा रहे जिससे वे अपनी ऊर्जा को किसी दूसरी संभावना में बदल सकें और कुछ और प्राप्त कर सकें। ऐसी कोई चीज़ नहीं है। और लड़के लड़कियों के बीच नजदीकी है। अगर आप इस चीज़ का हल नहीं खोजना चाहते तो आप एक अस्वस्थ समाज बनाएँगे। बहुत अस्वस्थ समाज जो दुर्भाग्य से हमारे समाज में हिंसक तरीकों से व्यक्त हो रहा है, क्योंकि हमने इंसान की मूलभूत जरूरतों का हल नहीं खोजा है। पहली चीज़ है पोषण। अगर पोषण की समस्या हल हो जाए, आपको समझना चाहिए, पोषण का मतलब है जीवन चलाना। एक बार जीवित रहने की प्रक्रिया का हल हो गया तो कुदरती रूप से ये प्रजाति कोई एक व्यक्ति नहीं, आप जिस प्रजाति के हैं, वे प्रजनन की इच्छा करती है, इसे इसी तरह बनाया गया है। ये प्रजनन की चाहत इस प्रजाति के जीवित रहने के लिए है। अगर लोग प्रजनन नहीं करेंगे तो मानव नस्ल खत्म हो जाएगी, है ना? तो आपका शरीर और दिमाग कई चालें चलते हैं और जब आप किसी को देखते हैं तो अचानक आपको लगता है वे सबसे खूबसूरत हैं, अचानक आपको लगता है कि वे सबसे शानदार हैं, बाद में आपको कई चीज़ें पता चलती हैं।
<laughs> Many things.
मगर शुरू में सब कुछ अस्पष्ट होता है। देखिए मैं बताता हूँ, मान लीजिए आप 10 से 11 साल के हैं, उस समय आपने लोगों को देखा तो वे बहुत साधारण दिखे। अचानक चौदह साल की उम्र में किसी के शरीर का हर छोटा उभार अपने आप में एक पूरी दुनिया हो जाता है, क्योंकि आपके हार्मोन हर चीज़ को प्रभावित करने लगते हैं। एक तरह से आपके हार्मोन आपकी बुद्धि को बंदी बना लेते हैं। ये बुरा या अच्छा बताने की चीज़ नहीं है, ये एक कुदरती प्रक्रिया है। कुछ लोग हो सकते हैं जो उससे परे चले जाएँ। अगर वे उसके परे जाते हैं तो उनके लिए शानदार है, उनके लिए मजबूरी नहीं होती, वो इसके परे चले जाते हैं। उस व्यक्ति के लिए शानदार है, मगर आप पूरे समाज से इसके परे जाने की उम्मीद करें, ये बेवकूफ़ी है, ऐसी कोई चीज़ नहीं होती है। तो निश्चित रूप से बहस होनी चाहिए कि कब और कैसे kamukta होना चाहिए। मगर अब भी हमारे कुछ सांस्कृतिक पहलू हैं।
That we are a emotional lot.
हम आज भी भावुक लोग हैं। जब चीज़ें ज़रूरी भावनाओं के बिना होती हैं तो लोगों को कष्ट होता है, ढेर सारे लोगों को। कुछ लोग इससे ऊपर हैं, मगर लोगों को कष्ट होता है। तो हमारे देश में, हमारे समाज में इस पर चर्चा होनी चाहिए कि सामाजिक ढांचे से कोई बड़ी तोड़फोड़ किए बिना इसका हल कैसे निकालें। आपको इस पर शोध करना चाहिए कि ऐसा कैसे करें।
सद्‌गुरु, हालाँकि आपके पिछले विस्तृत जवाब में मुझे अपने सवाल के जवाब की थोड़ी झलक मिल गई है, मगर फिर भी मैं पूछना चाहूँगी। तो मेरा ये विश्वास था या वास्तव में मुझे ये विश्वास दिलाया गया कि एक जीवन में एक ही साथी होना चाहिए, मगर जब मैं देखती परखती हूँ तो ये पूरी तरह से एक ही साथी वाले संबंध अब नहीं दिखते। ये सोच ही खत्म हो चुकी है। आप इस बारे में क्या सोचते हैं?
वो खत्म नहीं हुआ है, हो सकता है jnu में खत्म हो चुका हो। बाकी की दुनिया में ये वाकई खत्म नहीं हुआ है।
Even if you… even if you go to United States, where
चाहे आप अमेरिका चले जाएँ, जहाँ इतना खुलापन प्रतीत होता है, वहाँ भी जब लोग शादी करते हैं तो उन्हें विश्वास होता है कि ये जीवन भर के लिए है। लेकिन हाँ, दो साल बाद जीवन समाप्त हो जाता है। ये दूसरी बात है। मगर जब वे शादी करते हैं तो उन्हें यकीन होता है कि यह जीवन भर के लिए है। तभी वे हीरे पर पैसे खर्च करते हैं। उन्हें लगता है कि यह जीवन भर की बात है। वे हीरे खरीदते हैं, मगर दुर्भाग्यवश कई वजहों से रिश्ते बिगड़ जाते हैं। और इतनी आसानी से उनके बिगड़ने की एक वजह यह है कि लोग काफी बड़ी उम्र में एक दूसरे से मिल रहे हैं। देखिए, जब लोग कम उम्र में मिलते थे तब उनकी शख्सियत ठोस नहीं होती थी। वे सत्रह अठारह की उम्र में मिलते थे तब दो लोग बहुत आसानी से एक हो जाते थे। अब वे तीस की उम्र में मिल रहे हैं, दोनों ठोस हो चुके हैं, दो ठोस चट्टाने। मगर मैं देखता हूँ कि अगर लोग कम उम्र में शादी करते हैं तो वे साथ निभाते हैं। अगर लोग पचास साल के बाद शादी करते हैं तो वे भी निभाते हैं, क्योंकि वे फिर नर्म हो जाते हैं, चट्टान पिघल जाती है। तीस से पचास के बीच की उम्र ठोस चट्टान की तरह होती है, मजबूत शख्सियत। तब टकराव होता है। अगर वे होशियार होंगे, इससे परे कुछ खोज लेंगे। खैर, एक विवाह हो या बहु विवाह या जो भी, अगर आप ध्यान दें तो हमें ये महत्वपूर्ण चीज समझने की जरूरत है कि हम सब यहाँ हैं, आप और मैं यहाँ हैं। इसका मतलब है कि कुछ समय पहले एक पुरुष और एक स्त्री का मिलन हुआ था। हो सकता है आप सोचे वे माँ-बाप हैं, वे प्यार नहीं करते, वे सेक्स नहीं करते, वे कुछ नहीं करते, किसी पुजारी के मंत्र पढ़ने से शायद आप पैदा हो गए। नहीं, ऐसा नहीं है। किसी की शारीरिक जरूरत थी, उसे उन्होंने शादी से पूरा किया और इसलिए हम यहाँ हैं। और अब हम एक खास उम्र में, अपने जीवन के एक चरण में, जब आप 18 के हो जाते हैं तो आप हमेशा शादी के खिलाफ हो जाते हैं।
लेकिन जब आप तीन साल के थे तो आप शादी के हक में थे, अपने माता पिता की शादी के हक में। जब आप तीन साल के थे तो क्या खुश नहीं थे कि आपके माँ बाप की शादी अच्छी चल रही है? हेलो? जब आप 18 के होते हैं तो आप बिना बंधन के सेक्स और शादी न करने के बारे में सोचते हैं, मगर 50-55 के होने के बाद एक बार फिर आप स्थायी रिश्ता खोजते हैं। तो ये सोचना आपका काम है, क्योंकि ये आपका जीवन है कि आप तय करें कि आप ऐसा जीवन चाहते हैं जहाँ आप हमेशा अपनी भावनाओं के लिए कोई साथी खोजते रहें, या आप इसे इस तरह हल करना चाहते हैं कि आप अपनी बुद्धि और समय को कुछ और बनाने, अपने शोध, अपने काम या जो भी आप कर रहे हो उसमें लगाएँ। अगर भावनाओं और शरीर की समस्या हल हो जाए तो अपनी बुद्धि के इस्तेमाल की आपकी क्षमता काफी बेहतर हो जाएगी, वरना आपको हर दिन किसी को खोजने के लिए आसपास घूमना पड़ेगा। नहीं, मैं ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मुझे बहुत बुरा लगता है। अमेरिका में मैं लोगों को जानता हूँ और आप जानते हैं कि वहाँ अब हजारों लोग मुझसे जुड़े हैं। 40-45 की उम्र के लोग, मेरा मतलब महिलाएँ, शानदार लोग, मगर वे इन चीजों में लगी हैं। इन दिनों सब कुछ ऑनलाइन होता है, वरना वे जाकर किसी बार में बैठकर इंतजार करती थीं। आज कोई आकर उन्हें ले जाएगा। ये बहुत भयंकर है।
Tinder generation.
I'm sorry?
Tinder generation.
आप इसे जो चाहें कहें, मगर मुझे लगता है कि ये बहुत दयनीय है कि 45 साल की स्त्री को एक उचित माहौल में प्रेम और सम्मान मिलना चाहिए। वो वहाँ बैठकर इंतजार करती है कि कोई अजनबी उसके रास्ते आए और वो अगले 10 मिनट में फैसला करने वाली है जब वो उसकी ड्रिंक या डिनर का बिल चुकाता है। ये भयंकर दुख की बात है। ये भयंकर है कि आपकी कोई गरिमा नहीं रह जाती। इसका मतलब ये नहीं कि हर कोई उस रास्ते पर जाए, मगर आपको कोई सामाजिक ढांचा तोड़ने से पहले सभी के कल्याण के बारे में सोचना चाहिए। आपको सोचना चाहिए कि उसके बदले एक बेहतर ढांचा ला सकते हैं या नहीं। जीवन के किसी भी चरण में हर किसी को समझना चाहिए, चाहे वो सामाजिक ढांचा या राजनीतिक ढांचा या समाज का मनोवैज्ञानिक ढांचा, उसे तोड़ने से पहले हमें सोचना चाहिए कि क्या हमारे पास बेहतर विकल्प है। एक वैकल्पिक प्रणाली के बिना अगर आप मौजूदा ढांचे को तोड़ेंगे जो काफी अच्छा चल रहा है, तो सब अस्त व्यस्त हो जाएगा।